हेलो। <clears throat> अस्सलाम वालेकुम बच्चों। स्वामी एंड फ्रेंड्स की English workshop हम देखने यहाँ पे जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पेज नंबर सेवेंटी वन पर। रेफर टू द स्टोरी यहाँ पे बताया गया कि स्टोरी हमने इससे पहले पढ़े the boy who broke the bank जिसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स थे। 2.2 जो लेसन हमने पढ़े हैं ऑलरेडी हमने इसका वीडियो आपको डाल दिए हैं रस्किन बॉन्ड की। रीड इट केयरफुली इस इसको स्टोरी को पढ़ना है आपको and rewrite a review of the same और जो हमने अभी चैप्टर पढ़ा है जिसमें रिव्यू कैसा बनाया जाता है, जायज़ा कैसे लिया जाता है किताब का, और उसको keeping the following points in mind आपको जहन में ये पॉइंट्स रखकर आपको <clears throat> उसका बुक रिव्यू करना है। जैसे पहला पॉइंट है बच्चों name of the story and writer वो जो स्टोरी है उसका राइटर उसका नाम क्या है? The boy who broke the bank ये स्टोरी है। एंड राइटर ऑथर कौन है उसके? रस्किन बॉन्ड तो उसके सामने आप नोट्स बनाइए ऐसे रिव्यू के। ठीक है? बुक बुक में आप फेयर कीजिए इसको। टाइप ऑफ़ स्टोरी ये कैसी स्टोरी है? This is a short story है ना? एंड फनी स्टोरी जिसे हम ह्यूमरस स्टोरी भी कहते हैं, मज़ाहिया कहानी। उसके बाद background and setting background and setting में क्या है? टाइम एंड प्लेस तो इसका जो सेटिंग है, वो कौन से गाँव में है? पीपल नगर बैंक है ना? पीपल नगर में। एंड इवेंट्स हैपन और सारे वाक़यात कब रूनुमा हुए? ऑन ए पर्टिकुलर डे एक ख़ास दिन में हुए। उसके बाद मेन कैरेक्टर्स अहम किरदार कौन कौन से हैं? नथु है स्वीपर बॉय सीताराम, ये वॉशरमैन सन है, मिसेस श्रीवास्तव है, मिसेस भूषण है, दीपचंद जो बार्बर है, गणपत जो बेगर है है ना, और सेठ है उसमें जो वो सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं। प्रॉब्लम्स फेस्ड प्रॉब्लम्स फेस्ड यानी कौन कौन से मसाइल का इसमें सामना किया गया है, इस बुक में क्या बताया गया है। हमने आपको बताया गया था कि इसमें बताया गया था अफवाहें किस तरह से एक अच्छी संस्थान को या अफवाहें किस तरह से बर्बाद कर देती हैं इंसानों को। यहाँ पे रोमर्स जो हैं वो spread without intention causes bank collapse. यहाँ पे एक अच्छे खासे बैंक में जो अफवाह फैली तो वो बैंक पूरी तरह से कॉलेप्स हो गया, दिवालिया निकल गया and people rush to the bank to their money back. लोग अपने पैसे वापस लेने के लिए भागे, but actually it is not a fact, it was a rumour. Yes, हाँ, तो यहाँ पे इस तरह से प्रॉब्लम फेस्ड। लैंग्वेज यूज्ड, किस टाइप की लैंग्वेज है? प्लेन है, सिंपल लैंग्वेज यूज़ की गई इस चैप्टर में। प्लेन लिखिए, सिंपल लिखिए, इजी टू अंडरस्टैंड, है ना, पर्टिकुलर लोकल टच मिला है, स्पेशली इंडियन English का इसमें यूज़ किया गया है। What would you, what you like about the story, ये स्टोरी आपको क्यों पसंद आती है? Because, uh, rumours spread by villagers and all other incidents described in a very humorous way. यहाँ पे अफवाहें कैसी फैलाई जाती हैं देहातों में, ये बहुत ही फ़नी अंदाज में बयान किया गया है। तो इसमें कॉमिक सिचुएशन क्रिएट होती है। All the characters are simple, life like and move around us, हमारे अतराफ में घूमते हैं। And what do you did not like about it, और आपको इस स्टोरी में क्या चीज़ पसंद नहीं आती है। Story is very good but, uh, so I think that there is not a single thing to dislike. ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप कुछ ना भी डिसलाइक कहो तो आप डिसलाइक करें, नहीं, अगर इसमें आपका लाइक बनता है तो आप पूरा लाइक दें। नेक्स्ट है your general opinion of the story, इस स्टोरी के बारे में आपका क्या ख्याल है। This is a humour story, very interesting story, enjoyable story, and, uh, it, the moral of this story is that rumours are spreaded, spread by fools and accepted by greater fools, है ना। अफवाहें जो है वो बेवकूफ़ लोग फैलाते हैं और उससे भी बड़े जो बेवकूफ़ होते हैं वो उसको एक्सेप्ट करते हैं। चलिए, look inside your thinking hat, second topic यहाँ पे आया है। Read the evidences sentences given below and offer a possible explanation of what happened in this house. Make up some questions to gather more information. Uh, now collect you, all your evidences and write a story in your notebook. Give a suitable title. हाँ, तो यहाँ पे एक आपको एक चार्ट दिया हुआ है, देखिए वेब, और इसमें जो है बताया गया है what's come to mind when you hear the word mischievous, कि जब ऐसा वेब जो है आपको आ सकता है। तो इसमें बीच में जो, उम, सर्कल है येलो कलर का, इसमें क्या बो-, बोल रहा है वो देखिए, आपके जहन में क्या बात आती है जब आप मिस्चीवियस ये लफ्ज़ सुन, सुनते हैं। ओके, तो मिस्चीवियस का मतलब होता है शरारती। तो श-, और बहुत सारे, उम, उसके सिनोनिम्स हो सकते हैं, हम्मानी अल्फाज हो सकते हैं, जैसे शरारती बच्चे को नॉटी बॉय भी कहा जाता है या नॉटी कहा जाता है, है ना। वो लोगों पे प्लेइंग ट्रिक्स, है ना, लोगों, लोगों पर, अ, लोगों को ट्रिक्स करता है, डॉज देता है, ट्रबल अदर्स, दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाता है, फाइटिंग, है ना, वो फाइट भी करता है, अब्यूज़ समटाइम्स कभी-कभी बदसलूकी भी करता है, मिसबिहेव भी करता है, हम्म, समटाइम्स इंसल्ट भी करता है। तो मिस्चीवियस होना, शरारती होना, प्लेफुल भी हो सकता है, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद the kitchen was messy with, kitchen जो है वो भरा हुआ था।
तो किचन कैसे भरा हुआ होता है? प्लेट्स होते हैं, ग्लासेस होते हैं, है ना, और गार्बेज होता है, वहाँ पे कचरा भी होता है, लेफ्ट ओवर्स भी होते हैं, हो सकते हैं, डिशेस होती हैं, all type. Then mother found empty jars of, माँ को कौन कौन से जार खाली मिले हैं? कोई भी जार, लड्डूज, चूड़ाज, चॉकलेट्स, है ना, हाँ, उसके जार खाली मिले हैं, sugar. The children were planning, बच्चे क्या प्लान कर रहे हैं? टू एंजॉय वैकेशन, छुट्टियों को का मज़ा लेना, या प्रिपेयरिंग टेस्टी फूड, या planning to go to the picnic. Okay, so there were children's foot point prints in the kitchen, बच्चों के पैरों के निशानात किचन में पाए गए हैं। मे बी दे वेयर जो है, आ, बच्चे जो है maybe they were entering the kitchen for to quench their thirst और to, to quench their hunger, इस टाइप से यहाँ पे आ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Identify the new words and phrases which seems to be important in the review. Try to guess their meaning from the context. You can use a dictionary to confirm it. Fill it the table. हाँ, यहाँ पे हमको न्यू वर्ड्स जो है वो आइडेंटिफाई करना है, फ्रेजेस जो इम्पोर्टेंट हैं रिव्यू में, इसका मीनिंग हमको गेस करना है, और डिक्शनरी भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक आपको करके बताया गया, one is done for you. Okay, जैसे मिस्चीवियस अभी हमने देखा तो उसकी मीनिंग कन्वे, क्या मीनिंग बताई गई है? नॉटी बट इनोसेंट। मिस्चीवियस शरारती होता है लेकिन मासूम भी होता है। वन सिनोनिम क्या है? सिनोनिम ट्रबलसम, मुश्किल में डालने वाला। हम्म, इसका एंटोनिम क्या होगा? अपोजिट क्या होगा? गुड होगा, वेल बिहेव, अच्छा सुलूक करने वाला, है ना। हम्म, एडजेक्टिव है ये मिस्चीवियस। और अदर फॉर्म क्या है इसके? मिसचीफ, शरारत, मिस्चीवियसली, है ना, एडवर्ब। और हिंदी में इसको मदर, मदर लैंग्वेज में हम इसको शरारती कहते हैं, मराठी में खोड़कर करते हैं कहते हैं, और उर्दू में भी इसको शरारती कहते हैं, मदर टंग, हमारी मादरी ज़बान। ओके, देन नेक्स्ट वर्ड आप जो लीजिए, exquisite, E Q U I S I T. Exquisite का मतलब है in a pleasing, pleasing manner, खुश जो है बहुत ही अच्छे अंदाज में। उसके बाद उसका सिनोनिम आएगा एक्यूट, डीप, है ना। एंटोनिम आ जाएगा इंटेंस, ये एडजेक्टिव है, वर्ड क्लास में आ जाएगा। और अदर फॉर्म क्विस्ट्स, ई एस लग जाएगा उसमें। और उर्दू में हम कहेंगे <clears throat> इसको बहुत बेहतर ढंग से, ओके, इसको क्या कहेंगे हम, बहुत बेहतर ढंग से की जाने वाली चीज़। नेक्स्ट है jargon, J A R G O N, हाँ, J A R G O N, jargon. अब वर्ड्स यूज्ड बाय पर्टिकुलर, जैसे कोई ख़ास बात के तहत कोई लफ्ज़ को इस्तेमाल में लाना, हाँ, जैसे टेक्निकल जार्गन होता है, है ना, तो इसका सिनोनिम होता है डायलेक्ट, एक तरीक़ा, एंटोनिम है इसका फॉर्मल, और जार्गन जो है ये नाउन है, इसका मतलब होता है कोई तरीक़ा। हैरास, फोर्थ में आप लिखिए harass, H A R A double S, harass. जैसे हैरास लफ्ज़ है, इसकी मीनिंग होते हैं ट्रबल करना समबडी, है ना। सिनोनिम क्या है, ब्रेक करना, फैटिक करना, टायर करना, है ना। एंटोनिम में हैरास का अपोजिट रिलैक्स हो सकता है, रेस्ट हो सकता है, और वर्ब है हैरास, है ना, इसका other forms harassing, harassment, okay. तो इस तरह से यहाँ पे हम कर सकते हैं। हैवॉक है, H A V O C, havoc. Havoc का मतलब समबडी, यानी वाइड स्प्रेड डिस्ट्रक्शन करना, बहुत ही धींगा मस्ती करना। सिनोनिम इसका क्या हो सकता है, कैलेमिटी, मुसीबत, परेशानी, ट्रबल, ये हैवॉक नाउन है। एंड हैवॉक्ड और हैवॉकिंग जो है इसका अदर फॉर्म हो सकते हैं, और इसका ट्रांसलेशन हो सकता है तक किसी को बहुत ज़्यादा परेशान करना, धींगा मस्ती करना, हम्म, शोर करना, हंगामा खड़े करना, आसमान सर पे उठा लेना, एटसेट्रा। ओके, नेक्स्ट है find from the lesson the noun forms of. Noun forms है, है ना, हैपन का नाउन I N G लगाएंगे उसमें, happening. True, T R U T H, truth हो जाएगा noun. Simple, simplicity, simpleness. Conclude, conclusion, C O N C L U S I O N. Okay, Then find verb forms, यहाँ पे हमको वर्ब लिखना है। वर्ब किसे कहते हैं? हाँ, ऐसा, ऐसा लफ्ज़ जिसमें किसी काम का होना या काम का करना मुराद हो। हेटर्ड है ना, हेट से बना है, H A T E hate, ये वर्ब है नफरत करना। मीनिंग कैसे बना है? Mean, M E A N, mean. <clears throat> Describe है ना, हाँ डिस्क्राइब वर्ब। थॉट थिंक से बना है, T H I N K think. और इम्प्रूवमेंट कैसे बना है? इम्प्रूव है ना से बना है। तो ये हुए वर्ब्स। अब एडजेक्टिव देखना है। एडजेक्टिव कहते हैं सिफत को, है ना, खूबी, खराबी, मेयार, मिकदार, है ना, ये सब क्या कहलाती है? एडजेक्टिव्स कहलाती हैं। जैसे टॉक का एडजेक्टिव हो जाएगा टॉकेटिव, प्यूरिटी, इंटरेस्ट का एडजेक्टिव इंटरेस्टेड, इंटरेस्टिंग, प्यूरिटी का प्योर, टेक्निक का टेक्निकल एंड लिटरेचर का लिटरल। ओके, इसके बाद है tips for reading for a review guidelines, है ना। While you read for a review you should know, जब आप रिव्यू कर रहे हैं तो आपको क्या-क्या जानना चाहिए, ये सब हमने पढ़े हैं अभी। टाइटल का कंटेंट क्या है, एग्जैक्टली आपको क्या रीड करना है, आपको क्या सिलेक्ट करना है, उसमें सपोर्ट रिलेटेड रिसोर्सेज, रेफरेंसेस जो है वो जनरेटेड फाउंड में क्या है, what will you search to get complete details associated ideas क्या हैं, और टेक्नोलॉजी कौन सी उसमें रिक्वायर होती है, इसी स्कीमिंग में होती है, है ना। और स्कैनिंग में भी यहाँ पे क्या-क्या मीनिंग्स आपको देखना है, रिलेटेड वर्ड्स देखना है, एग्जैक्ट एसोसिएशन देखना है उसका, रिलेशनशिप ऑफ वर्ड्स का परफेक्शन देखना है, है ना, ideas and occurrence of the event देखना है, और टेक्नोलॉजी अगर इसमें रिक्वायर हुई तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आपको कोई, अ, बुक रिव्यू करना है तो कंप्लीट बुक रिव्यू कोई भी बुक पर आप कर सकते हैं, इससे पहले मैं आपको बताएँ। तो उसमें आप, अ, कंप्लीट रिव्यू में आप कोई भी एक बुक को लेकर, यू जो आपने अभी रिसेंटली पढ़ी है, ऐसी कोई बुक आप लेकर उसमें कंप्लीट रिव्यू आप कर सकते हैं। जो आपने पढ़ी है उसका सब्जेक्ट, टाइटल, उसकी अप्रोप्रिएसी, है ना, और फिर उसका, अ, गाइडलाइन, है ना। जैसे आपने कोई बुक पढ़ी है, सपोज़ आपने पढ़ी है विंग्स ऑफ फायर, है ना, विंग्स ऑफ फायर किसकी बुक है बोलिए? हम्म, doctor A P J Abdul Kalam की। हाँ, तो क्या डिस्क्राइब करता है इसमें, है ना, उनका, उसका टाइटल क्या है, अप्रोप्रिएसी क्या है, उसकी लैंग्वेज कैसी है, गुड पॉइंट्स कौन से हैं, नॉवेल्टी ख़ास बात क्या है, एडवांटेज, स्कोप क्या है बुक का, डीमेरिट उसकी खामियाँ या शॉर्टकमिंग्स, खामियाँ क्या हैं, अगर मैसेज उसका ओपिनियन मिलता है, व्यू मिलता है उसमें पर्सनल में तो वो दीजिए, कंक्लूजन इन शॉर्ट दीजिए। तो विंग्स ऑफ फायर एक बुक है, आप नेट पर से निकालिए और doctor A P J Abdul Kalam की, और उसका इंटर-, उसका आप बुक रिव्यू बनाइए, बहुत अच्छा आपका बुक रिव्यू बनेगा इंशाल्लाह। तो बच्चों इस तरह से हमने आज, अ, हमारा जो चैप्टर है Swami and friends book review जो है आज यहाँ पे कंप्लीट किया है 2.5। तो उम्मीद है कि आपको हमारे लेक्चर्स और एक्टिविटीज़ पढ़कर आपका स्टडी हो रहा होगा। अ, अगर आपके पास हमारे सारे वीडियोस नहीं हैं तो आप हमारे YouTube channel, uh, English and Persian By Rehber sir को आप जो है लॉग, लॉगिन करके आप देख सकते हैं। इस, अ, वीडियो सीरीज़ में आपको टेंथ के English के, एलेवेंथ के English के और ट्वेल्थ के English के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो आप, हम उम्मीद करते हैं कि आप जो है बहुत अच्छी पढ़ाई करेंगे और सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह हम कल अपलोड करेंगे। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।